नमस्कार आप देख रहे हैं खबर 120 सेगिन में और मैं हूँ आपके साथ वंचिका सिंग बात करेंगे अफगानिस्तान में हुए बड़े अटाक को लेकर अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में सोमवार को आतंकी हमला हुआ यहां एक आतंकाती हमलावर ने खुद को उड़ा लिया काबुल पुलिस ने हमले की पुष्टी भी की है काबुल पुलिस ने बताया एक आतंकाती हमलावर ने सोमवार को अफगानिस्तान की राजधानी में विस्वोट कर दिया है इसमें 6 लोगों की मौत हुई है जबकि 13 लोग जखमी हुए है काबुल पुलिस के प्रवक्ता खालिद जारदान ने शोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्सपर ये भी लिखा है कि आज दुपहर एक व्यक्ति ने अपने शरीर में विस्फोटक बांध कर विस्फोट कर दिया दुरभाग इसे एक महिला समेट 6 नागरिक मारे गए हैं और 13 लोग अन्य खायल हो गए हैं हाला कि अभी किसी संग्टन ने इस हमली की जिम्मेदारी नहीं लिये ये हमला दक्षर काबुल के कलाय बक्तियार इलाके में हुआ है पुलिस का ये भी कहना है कि जाच शुरू कर दी गई है अफगानिस्तान में 2021 में अमारी की सेना की वापसी के बाद तालिबान ने कबजा कर लिया था इसके बाद वदेशी सेनाओं और विद्रोही गुटों के भी संगर्श रुकने के बाद हिंसा की घतनाई कम हो गई है हाला कि प्रतिबंधित आतंगवादी इस्लामिक स्टेट के ही संगटन आयस खुरासान अफगानिस्तान में आक्टिव है और नियमित तौर पर हमले कर नागरिकों, वदेशियों और तालिबान अधिकारियों को निशाना बनाता रहा है फलाल के लिए बहुत ही बड़ी खबर है कि अफगानिस्तान में तालिबानी सरकार है और अब वहां के काबुल में बहुत बड़ा विस्पोच हुआ है जिसमें 6 की मौत हो गई है और तेरा घायल हो गए है आपका क्या कहना है नूचे दिये गए कमेरी सेक्शन में अपनी उराइ भी जरूद है मैं थिया आपके साथ बंशिकार सिंग और आप देख रहे हैं खबर 120 सेकंड में